हर हर महादेव। सो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं और एक नए ब्लॉग में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो sultanganj se deoghar का ये कांवरिया पथ है, जहाँ का लगातार आप सभी को अपडेट्स देते रहते हैं, कैसा कांवरिया पथ है, कांवड़ यात्रा हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आप सभी को जो है हमेशा दिखाते रहते हैं। और लगातार जो है कंटिन्यू कांवरिया पथ दिखाने के लिए जो अलग से थोड़ा वॉइस कवर देना पड़ता है, क्योंकि बहुत धूप रहता है, बोल नहीं पाते हैं। और जब आते हैं कांवरिया पथ पर तो इतनी ज़्यादा गर्मी है, गले सूखने लगते हैं, तो लगातार बोलना बहुत दिक्कत होता है। तो इसीलिए मैं वॉइस कवर के जो है थ्रू आप सभी को बताती हूँ कि कैसा जो है अभी चल रहा है। बोलने में भी थोड़ा आराम रहता है और अच्छे से बोल भी पाते हैं। सबसे बड़ी बात ये होती है कि आप सभी को अच्छे से बता पाते हैं। और बनाते रहो और बोलते रहो तो कुछ समझ नहीं आता, क्योंकि अभी जो है ऑफ सीजन है, कुछ समझ नहीं आता कि कहाँ पर कैसे आपको बताया जाए, क्या मतलब बोले। देखने दिखाने के लिए तो आप खुद देख सकते हैं कांवरिया पथ जो है कैसा है, वो सभी देखने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, लगातार आपको दिखा रहे हैं। और आज जो जो कांवरिया पथ जहाँ से मैंने जो है अभी शुरू किया है video बनाना, नावाडी से मैंने शुरू किया है। आ, कलकतिया धर्मशाला तक मैंने आपको दिखाया था पहले कांवरिया पथ कैसा है, तो इधर का मैंने आप सभी को जो बहुत दिन से नहीं दिखाया था, तो सोचा इधर का आप सभी को दिखा दें। हालांकि सभी लोग अपने अपने चैनल के ज़रिए दिखाते रहते हैं, बहुत सारे यूट्यूबर हैं, सब कुछ पूरा कैसा कांवरिया पथ दिखाते ही रहते हैं। लेकिन कमेंट्स जब आते हैं तो चलिए आते हैं तो सोचते हैं कि पूछ रहे हैं सभी लोग, जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो मेरे दोस्त हैं, वो जानना चाहते हैं मे, मेरे चैनल के माध्यम से कि कैसा है, तो वो जो है दिखाने का प्रयास करते हैं। तो देखिए वहाँ से आ, आ, ये कौन सा है, बोकारो इस्पात धर्मशाला है, जहाँ से मैंने शुरू किया था, वो भी नवाडी में है। और ये आपका हो गया इधर ठनठनिया धर्मशाला। तो यहाँ तक अभी हम पहुँच चुके हैं और देख ही सकते हैं, यहाँ पर भी देख सकते हैं कुछ आ, मिट्टी दिख रहा होगा साइड साइड, लगता है नाली का कुछ खुदाई उदाई हुआ था जिसको जो है भरा गया है, तो इसीलिए जो है ऊंचा ऊंचा यहाँ पर मिट्टी दिख रहा है। हालांकि यहाँ पर रोड का काम कुछ ऐसा नहीं है दिख रहा है। यहाँ पर देखिएगा साइड में जो नाला को कुछ खुदाई हुआ होगा या फिर कुछ तार बिछाने के लिए या फिर कुछ और कुछ के लिए, जो कि मैंने तो देखा नहीं है, लेकिन बस इसको कवर किया गया है मट्टी से, उसको जो है अभी झाँप दिया गया है। कहीं कहीं देखिए नाली खुदा हुआ भी है, तो पूरा अभी नहीं कवर हुआ है। तो ऐसा कुछ है जो थोड़ा थोड़ा जो देखने को मिल जाता है। और हम लोग को भी कोशिश यही रहती है कि कहाँ कहाँ जो है तैयारी चल रहा है, कुछ होगा तो आपको सबसे पहले दिखाने का जो कोशिश यही रहती है। बशर्ते है कि कब हम लोग देख पाएँ। हम लोग तो जब भी समय मिलता है आ जाते हैं कांवरिया पथ पर और आप सभी को अपडेट्स देने का प्रयास करते हैं। और देख ही सकते हैं कांवरिया पथ कैसा है। उधर का तो मतलब चलने में कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी कोई परेशानी नहीं होगी कांवरियों को। और जहाँ तक कि सुविधा की बात करें तो ऑफ सीजन में तो सुविधा नहीं मिलेगा, इसमें तो सबको ही जानते हैं। और बहुत सारे भक्त आते हैं इस कांवरिया पथ पे, ऐसे ऐसे भक्त मिलते हैं कि मैं क्या ही बताऊं। मन जो है देखकर खुश हो जाता है और वो लोग कोई डिमांड नहीं करते हैं। वो हर जो सालों यात्रा करते हैं उनके उनका तो कोई डिमांड ही नहीं है, क्योंकि वो ऑफ सीजन ऑन सीजन सब उनके लिए बराबर है। बस वो महादेव जी को याद करते हैं, बाबा भोलेनाथ को याद करते हैं और इस कांवड़ कांवड़िया पथ पर जो है चल पड़ते हैं और बाबा नगरी पहुंच जाते हैं। तो बहुत सारे बम ऐसे भी दिखते हैं जो साप्ताहिकी यात्रा करते हैं, महीनवारी करते हैं। तो एक से एक भक्त हैं महादेव जी के जो इस रास्ते चलते हैं और ये रास्ता बहुत ही आप बोल सकते हैं कि पवित्र है, क्योंकि जब आप इस रास्ते से गुजरेंगे, यहाँ पर आएंगे, तब ये फील होता है कि ये रास्ता कितना पवित्र है। सोचिए इतने सारे यात्रा करने वाले यात्री इस रास्ते में मिलते हैं, बाबा नगरी पहुंचते हैं, जो कि ऑफ सीजन में भी बहुत सारे यात्री जो है आपको देखने को मिलेंगे, जगह जगह रुकते हैं। अभी फ़िलहाल कांवड़िया पथ पर दुकान वगैरह जो परमानेंट है वही है, कहीं पर कुछ अभी नया देखने को नहीं मिल रहा है। साइड साइड में जो जहाँ पर ग्रामीण लोग हैं वहीं पर थोड़ा सा रौनक मिल जाता है और थोड़ा सा अभी गर्मी भी बहुत ज़्यादा है तो फाँका फाँका एरिया रहता है, तो थोड़ा जहाँ जहाँ बीच बीच में चापाकल वगैरह भी मिल जाता है, ग्रामीण लोग भी मदद करते हैं। तो वो सब जो है आप सभी को दिखाने का प्रयास मैं करती रहती हूँ कि कहाँ कहाँ पर चापाकल है या नहीं। हाँ, कहीं कहीं का कोई चापाकल मैंने देखा कि ख़राब है, जैसे यहाँ पर देखिए पानी है। तो ऐसे जब यात्रा करते हैं तो हम लोग को ग्रामीण लोग भी मदद करते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और प्राइवेट दुकान जो होता है वही सबसे ज़्यादा जो है कांवड़िया पथ पर हेल्पफुल होता है बोल सकते हैं, क्योंकि अभी जो है सरकारी आ, सरकारी जो व्यवस्था होता है, सरकार की तरफ से कोई व्यवस्था आपको नहीं मिलेगा। अभी जो भी मिलता है जो ग्रामीण लोग हैं उन्हीं के ज़रिए जो है कुछ कुछ व्यवस्था आप सभी को देखने को मिल जाता है इस कांवड़िया पथ पे। तो पूरा कांवड़िया पथ आप देख ही सकते हैं कैसा है, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं हो सकती है चलने में, चलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, ये जो बालू है अभी थोड़ा सा गाड़ी बहुत ज़्यादा फंसता है, कहीं कहीं तो बालू ऐसे उभर गया है कि चक्का जो है इसमें घुसने लगता है, फिर खींचना पड़ता है, मतलब इस टाइप का अभी फील हो रहा है। पता नहीं आगे चल के, अभी गर्मी तो अभी शुरुआत हुई है, आगे कैसा रहेगा ये तो किसी को नहीं पता। आगे गर्मी पड़ेगी बहुत ज़्यादा, क्योंकि अभी से ही जो है बहुत गर्मी पड़ रही है। इसका अंदाज़ा होता है जब आप ऐसे एरिया में आते हैं जहाँ पर एकदम फाँका हो, मतलब पानी लेकर हम लोग चलते हैं तीन से चार बोतल, जो सारा पानी ख़त्म हो जाता है। यहाँ पर पहुँचे थे मुझे जी जेसीबी मिला यहाँ पर, तो मुझे लगा कि यहाँ पर कहीं आ, क्या बोलते हैं उसको, सेवा शिविर तो नहीं कहीं बन रहा है, उसका व्यवस्था तो मतलब कुछ नहीं किया जा, तैयारी नहीं किया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। वो किन्हीं का प्राइवेट काम, अपना पर्सनल काम कुछ चल रहा होगा, क्योंकि दूर में दिखा कि कहीं जो है आगे उधर साइड में पूरा अंदर जाके उधर मिट्टी भरा रहा था। तो खैर उतना अंदर जाके तो शिविर नहीं बनेगा।
और इधर का भी देख सकते हैं कांवरिया पथ है, काफ़ी अच्छा। कहीं कहीं पे मतलब चौड़ाई इसका बहुत अच्छा है, देखने में अच्छा लगता है, बहुत चौड़ा चौड़ा एरिया हो जाता है कहीं कहीं पे, थोड़ा सा कहीं कंजस्टेड हो जाता है। अब जहाँ पर किनारे किनारे मतलब दुकान वगैरह जो बने हुए हैं वो सब, अब जहाँ पर ग्रामीण इलाका जो हो जाता है तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको कंजस्टेड देखने को मिलेगा। थोड़ी दूर के बाद जो है यहाँ पर मिलेगा, हम पहुँचेंगे हम लोग दुम्मा बॉर्डर। तो देख सकते हैं ये दुम्मा बॉर्डर से पहले का व्यू है। यहाँ पर जो है देखिए कैसा जो पहले सेट दुकान जो पर सब बना हुआ था सब कुछ दिखेगा। और अभी हम दुम्मा बॉर्डर पहुंचने ही वाले हैं। देख सकते हैं ये जो है टिकट काउंटर जहां पर से जो कवड़िया गुजरते हैं, कितनी रौनक होती है। प्रशासन की तरफ से यहाँ पर व्यवस्था होती है। सावन के टाइम लाइट लाइट वगैरह देखने को मिलता है और बहुत सारे प्रशासनिक लोग यहाँ पर मौजूद होते हैं। और ये सारा रोड जो बना हुआ है जिससे बम लोग गुजरते हैं, तो इसे होता है कि काउंटिंग हो जाता है बम लोगों का, कितना लोग जो है यहाँ पर पहुँच रहे हैं। यहाँ पर टिकट काउंटर है जो कि उस रो से ही गुजरना होता है और उसी रास्ते वो निकलते हैं और उनको जो है टिकट दिया जाता है। इससे पता चल जाता है कि उनको जो है कितने कवड़िया जो है यहाँ पर पहुँच रहे हैं, जो कि अभी एकदम मतलब बोल रहे हैं वीरान जैसा लगता है देखने में। सभी जगह से पत्ते झड़े हुए हैं। देखिए अभी दुम्मा बॉर्डर पर जस्ट देखिए सामने में पहुंचने वाले हैं और दोनों साइड के सारा दुकान अभी आपको एकदम ऐसी खाली खाली दिख रहा होगा, कुछ भी नहीं है, एकदम खाली। यहाँ पर तो कुछ ऐसा व्यवस्था ही नहीं है। जिनके लोग जानकार के लोग हैं वही उनके जान पहचान के लोग रहते हैं तो उनके यहाँ भी कोई रुकते हैं। तो फिर धर्मशाला, जो जो धर्मशाला है उन सब के बारे में जो है आप सभी को बताते ही रहते हैं, रुकने का जो है कहाँ कहाँ आप लोग रुक सकते हैं। तो चलिए सामने में आपको दिख रहा होगा झारखंड का बॉर्डर आ चुका है और फिलहाल इस ब्लॉग को एंड करते हैं और जल्दी मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में। हर हर महादेव।